Very important long question, what was the major homeostatic functions of the liver? तो liver होम्योस्टेसिस में इसके जो मेजर फंक्शन है उनको बताएं कि कौन सी है। ये क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है, एफएससी सेकंड ईयर होम्योस्टेसिस के चैप्टर से ये क्वेश्चन है। तो जनाब हमने इसके फंक्शन बताने हैं और उसके इफ़ेक्ट, होम्योस्टेसिस के ऊपर जो इफ़ेक्ट है वो बताना है। सबसे पहला जो फंक्शन है सिंथेसाइज, किस चीज़ को ये सिंथेसाइज करता है, बनाता है? Nitrogenous waste, N H three, ammonia, urea, uric acid. देखें ब्लड में से निकालता है नाइट्रोजनस वेस्ट को, एन एच थ्री अमोनिया को, यूरिया, यूरिक एसिड को, इनको फिर आ, ये जाते हैं किडनी में। किडनी फिर इनको वेस्ट डिस्पोजल में किडनी की सपोर्ट करता है। आ, liver नाइट्रोजनस वेस्ट को सिंथेसाइज करके किडनी को सपोर्ट करता है वेस्ट डिस्पोजल में। इस तरह एक्सक्रीशन का रोल परफॉर्म करता है ये liver. दूसरे नंबर पे है प्लाज्मा प्रोटीन। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। आ, पास्ट पेपर में पूछा गया है कि आ, जो three major plasma protein liver liver secrete करता है उनके नाम लिखें या उनके फंक्शन भी पूछे जा सकते हैं। तो ये मैंने ये पहले नाम देख ले, प्रोथ्रोम थ्रोम्बिन, एल्बुमिन, फिब्रिनोजिन। इनका शॉर्ट कोट मैंने बनाया है पी ए एफ। इसको याद करने के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स को याद करें तो ये आप याद कर सकते हैं। इस तरह प्रोथ्रोम्बिन का जो फंक्शन है वो स्टिमुलेट ब्लड क्लाटिंग, जैसे हमें कोई कट लग जाए, ज़ख्म हो जाए तो खून बहना शुरू हो जाता है, तो वहाँ पे फ़ौरन ब्लड क्लाटिंग शुरू कर देती है और ये प्रोथ्रोम्बिन का ये फंक्शन है। एल्बुमिन का काम है maintain osmotic balance of blood. Blood में जो ऑस्मोटिक बैलेंस है, वाटर और साल्ट की कंसंट्रेशन को बरकरार रखता है ये एल्बुमिन। और फिब्रिनोजन ये ब्लड क्लाटिंग काज करता है। ये ब्लड क्लाटिंग को प्रोथ्रोम्बिन स्टिमुलेट करता है, काज कर रहा है फिब्रिनोजन। फिब्रिनोजन पहले बायस बनेगा, फिर उसकी रफ्तार को तेज़ करेगा प्रोथ्रोम्बिन। फिर है जनाब तीसरे नंबर पे secretion ऑफ बाइल। बाइल को liver सिक्रीट करता है। ये बाइल मैं आपको बताऊं कि liver सिक्रीट इसको करेगा, गाल ब्लेडर इसको स्टोर करेगा और इसका जो फंक्शन है ये emulsify fats in small intestine. Small intestine में फैट्स की इमल्सिफिकेशन करता है। इमल्सिफिकेशन का मतलब फैट को जो इसके स्मॉलेस्ट यूनिट है फैटी एसिड उसमें तोड़ता है ताकि सेल इसको ऑब्जर्व कर, ये ऑब्जर्प्शन इसकी सही से उसके इजीली हो सके और सेल इसको यूटिलाइज कर सके। फिर जनाब synthesis है चौथे नंबर पे लिपिड, लिपोप्रोटीन, कोलेस्ट्रॉल, इनको भी ये सिंथेसाइज करता है लिवर। तो लिपिड का जो ऑस्मोटिक इफेक्ट होम्योस्टेसिस के ऊपर है वो रेगुलेट ब्लड केमिस्ट्री, ब्लड में जो केमिकल की केमिस्ट्री है उसको ये रेगुलेट करता है। लिपोप्रोटीन को भी सिंथेसाइज कर रहा होता है। लिपोप्रोटीन क्या करेगा, ये सेल मेम्ब्रेन में, में मेंटेनेंस लाएगा। सेल मेम्ब्रेन का तकरीबन बहुत सारा हिस्सा इस लिपोप्रोटीन से बना हुआ होता है। कोलेस्ट्रॉल लास्ट में है, ये एनर्जी को स्टोर करता है, एनर्जी storage में काम है इसका। तो इसका शॉर्ट कोड एल एल सी, इसको लिपिड, लिपोप्रोटीन, कोलेस्ट्रॉल से याद कर सकते हैं। Lahore law college. Storage, iron को स्टोर करेगा, ग्लाइकोजन को स्टोर करेगा। ये इंपॉर्टेंट चार्ट क्वेश्चन है, past paper में पूछा गया है। आप इसका ना आ, जो शॉर्ट कोड वो आईजी से याद कर सकते हैं, जिस तरह आईजी पंजाब, आईजी सिंध, आईजी बलूचिस्तान होता है, तो पुलिस का बड़ा होता है, तो आई, आई से आयरन, जी से ग्लाइकोजन। इसका storage फंक्शन के बारे में पूछा गया कि लीवर जो है वो कौन सी चीज़ों को स्टोर करता है और उनके फंक्शन क्या है। आयरन को स्टोर कर रहा है, पार्ट ऑफ हेमोग्लोबिन है। आयरन देखें हेमोग्लोबिन का पार्ट है और हेल्प करेगा हेमोग्लोबिन को ऑक्सीजन को कैरी करने में, प्रोवाइड करने में, टिश्यू लेवल तक लेके जाने में। और दूसरे नंबर पे है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन एनर्जी रिजर्व है। देखें जब भी हम थक जाते हैं ये ग्लाइकोजन से ग्लूकोज कन्वर्ट करता है, फिर ग्लूकोज को हम यूटिलाइज़ करते हैं अपनी एनर्जी नीड्स को फुलफिल करने के लिए। तो ये थी इसके फंक्शन। अच्छा जी, आगे है कन्वर्जन। कन्वर्जन का मतलब किसी एक प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देना, मतलब शेप कन्वर्ट करना या उसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ कन्वर्ट करना जिससे उसके फंक्शन में कोई तब्दीली आ जाए। जिस तरह हमारे पास एक्सेसिव एक्सेसिव होता है, एक्सेसिव ग्लूकोज, ज़्यादा मिकदार में ग्लूकोज, एक्सेस नहीं सॉरी एक्सेसिव ग्लूकोज, लैक्टिक एसिड, उनको लीवर जो है ना कन्वर्ट कर देता है ग्लाइकोजन में। ग्लाइकोजन एक एनर्जी कंपाउंड है, फिर इसको एनर्जी एनर्जी को स्टोर कर रहा है ग्लूकोज और लैक्टिक से लेके ग्लाइकोजन में, और फिर इस ग्लाइकोजन को हम एनर्जी पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है सेलुलर लेवल पे या टिश्यू लेवल पे। Recycling, रिसाइकल का मतलब अगर एक चीज़ पुरानी हो जाए तो उसको फिर दोबारा रिफॉर्म करना, उसके अंदर दोबारा से उसके फंक्शन को बहाल करना। जिस तरह ये देखें content of old red blood cell, old red blood cell के जो कंटेंट हैं उनको रिसाइकल किया जाता है। जिस तरह हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन होता है, हीमोग्लोबिन क्या है, ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन है, रेड ब्लड सेल में पाया जाता है और हीमोग्लोबिन आयरन पे।
आयरन हीमोग्लोबिन का हिस्सा है। तो इस आयरन को हीमोग्लोबिन में रिसाइकल किया जाता है, फिर रेड ब्लड सेल जो है ओल्ड, वो ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी करते हैं और फिर टिश्यू की ऑक्सीजनेशन ज़्यादा होती है इससे। Detoxification का मतलब इस टॉक्सिक के जो असरात हैं, जो जहर के असरात हैं, उनको ख़त्म करना। बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स हैं, जिस तरह फूड एडिटिव्स। फूड एडिटिव्स से मुराद फूड के अंदर कोई भी ड्रग, पेस्टिसाइड या और केमिकल, हार्मफुल केमिकल हो सकते हैं जिन जिन के जिनमें टॉक्सिफिकेशन टॉक्सिक होती है और उनको डिटॉक्सीफाई किया जाता है, मतलब उनके जहर के असर को ख़त्म किया जाता है। ये चीज़ हेल्प करती है किडनी को इन टॉक्सिन डिस्पोजल, कि किडनी फिर आसानी से उस टॉक्सिन को एक्सक्रीट कर देता है, बाहर खारिज कर देता है। पहले लिवर डिटॉक्सीफाई करता है इन केमिकल्स को, हार्मफुल केमिकल्स को, ड्रग्स को, पेस्टिसाइड को, फिर किडनी जो है उस टॉक्सिन को एक्सक्रीट आउट कर देता है। यहाँ पे एक छोटा सा मैसेज है, आप stay on top of your responsibility. इसका मतलब है कि आपके जो फ़राइज़ हैं उनके टॉप, उनको टॉप पे रखें। सबसे पहला तरजीह अपने मकसद को दें, ज़िंदगी में कोई मकसद चुन लें, फिर उसको टॉप पे रखें, उससे उसके बाद सारी चीज़ों को करें। सबसे पहले आपका मकसद हो लाइफ में एक गोल, एक स्पेसिफिक गोल लाजमी होना चाहिए जिसको टॉप पे रखने की ज़रूरत है। अगर आप टॉप पे नहीं रखेंगे, पसे पुश्त डाल देंगे, तो फिर आप गोल को अचीव नहीं कर सकते।